Hello friends, welcome to the channel. Friends, कुछ दिन पहले मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाला था जो dishwasher रहता है वो कैसे स्टार्ट करना है उसके बारे में। फ्रेंड्स, वो वीडियो देख के बहुत सारे लोग कमेंट करने लगे कि ऐसा जो dishwasher है वो India में मिलता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, मैं बोलना चाहूँगा वो बहुत लोग India में भी dishwasher यूज़ करते हैं। तो उसके पहले मैं मेरा dishwasher जो है वो कैसे यूज़ कर, करता, करते हैं हम वो पूरा दिखाएंगे ताकि आप लोगों को पता चल सके। और मैं ये भी डिस्कस करूंगा India में ये dishwasher का कितना कॉस्ट होता है अप्रॉक्सीमेटली, ताकि आप जैसे आप लोगों को पता ही है अभी लॉकडाउन है तो India में यूजुअली हम डोमेस्टिक हेल्प हम लोगों को मिल जाता है। तो आजकल जो है डोमेस्टिक हेल्प नहीं मिल पा रहा है तो सारा काम लोग जो है ना घर पे खुद ही कर रहे हैं, तो उसके वजह से बहुत स्ट्रेस भी हो रहा है। तो ये dishwasher है जो India में बहुत महंगा तो नहीं है, अप्रॉक्सीमेटली थर्टी फाइव थाउजेंड में मिल जाता है, तो आप यूज़ कर सकते हैं। पहले देख लीजिए मैं हम लोग कैसे यूज़ करते हैं इसको रेगुलरली, और कैसे आप लोगों के मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि हमारा जो ऑयली FOOD है उसका जो रिमेनिंग्स है वो प्लेट्स वगैरह से वो जाता है कि नहीं, तो वो भी मैं दिखा दूंगा फ्रेंड्स, सब कुछ दिखाऊंगा। और मैं ये भी डिस्कस करूंगा वो जो dishwasher का जो, जो टैबलेट है छोटा सा, जो जिस जो Detergent है इन शॉर्ट, तो उसका कितना कॉस्ट है और वो भी कहाँ पे मिलता है, क्योंकि वो स्पेशल नॉर्मल जो हम लिक्विड से जो dish वॉश करते हैं वो नहीं है, ये डिफरेंट है, तो वो भी मैं बताऊंगा वो कैसा है और कहाँ पे मिलता है India में स्पेशली। यहाँ पे तो ये कॉमन ही है, कोई भी सुपरमार्केट में मिल जाता है, लेकिन India में मैं बहुत ज़्यादा नहीं देखा। तो फ्रेंड्स आज वही डिस्कस करते हैं पूरा dishwasher के बारे में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये, ये है हमारा dishwasher, ये Bosch कंपनी का dishwasher है फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही सिंपल है, इसका जो कंट्रोल्स है वो भी बहुत सिंपल है। तो ये साइलेंस मोड है ताकि रात को ज़्यादा आवाज़ नहीं आता। ये जब हम चलाते हैं यूजुअली रात को ही चलाते हैं सोने से पहले, तो पूरे दिन का जो भी बर्तन है वो हम इसमें डाल देते हैं ऐसे। देखिए अभी दोपहर का टाइम है, तो मॉर्निंग का जो BREAKFAST हुआ था उसका प्लेट्स और आफ्टरनून में लंच किया था उसका भी प्लेट्स हमने डाल दिया ऑलरेडी। और ये कुछ बॉक्सेस था वो ऊपर डालते हैं हम प्लास्टिक का। तो अभी बचा इवनिंग में अगर चाय वगैरह टी या SNACKS लेंगे वो भी डालेंगे इसमें। और फाइनली रात को जो बड़े यूटेंसिल है जिसमें हम खाना, खाना पकाते हैं तो वो डालेंगे और उसके बाद जो प्लेट्स बचे हुए रहेंगे वो भी डाल देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी utensils है वो जब हम खरीदते हैं आइकिया से या कोई भी शॉप से, उसमें लिखा रहता है dish water washer compatible है कि नहीं है।
तो वो आप चेक कर लेना। India में मोस्टली मेरे ख्याल से वो लिखा नहीं रहेगा, खास करके नॉन स्टिक बर्तनों के लिए। और ये कुकर्स के लिए, जो इस टाइप का कुकर है, ये कुकर India से लाया है हम, प्रेस्टीज का है। तो इसमें तो लिखा नहीं था, इस, इसलिए हम इसको डालते नहीं, ये हाथ से ही धो लेते हैं। ये जो dishwasher, हम लोगों को डर डर लगा रहता है ये लाल कलर का जो कोटिंग है वो निकल जाएगा, इसलिए हमको, हम ये डालते नहीं dishwasher में। तो फ्रेंड्स ये है सारा हिसाब किताब। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीन मोड है। ये जो है फर्स्ट वाला, इसमें देखिए 65 डिग्रीज लिखा है, मतलब ये गर्म पानी छोड़ता है 65 डिग्री से। इसमें यूटेन जो कप्स वगैरह है उसमें शाइनिंग के लिए ये अच्छा है। ये इको मोड है जिसमें हम लोग यूजुअली चालू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसमें पानी भी कम लेता है और बिजली भी कम खर्चा होता है। और दूसरा है 40 डिग्री सेल्सियस, इसमें हम ग्लासेस, जो ये सिंबल दिया हुआ है देखिए ये ग्लास का सिंबल है, ये कांच का जो ग्लास है वो वो भी वॉश कर सकते हैं। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स ये यूजुअली तीन से लेके साढ़े तीन घंटा तक चलता है इको मोड में। तो रात को डालने के बाद हम सुबह ही इसको ओपन करते हैं। ये देखिए ये इसका पावर बटन है, ये पहले ऑन करना पड़ता है, उसके बाद ये स्टार्ट करना पड़ता है। और हम यूजुअली इको मोड में रखते हैं इसको। ये ऐसे घूमता है देखिए फ्रेंड्स। उसके बाद मैं ये ओपन करता हूँ एक बार। ये देखिए जो Detergent है हम इधर रखते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए ये जो स्लॉट है, और रखने के बाद इसको, इसको बंद कर देते हैं। फ्रेंड्स अगर आपके पास कांच का ट्रांसपेरेंट बर्तन अगर ज़्यादा है तो इस पर आप शाइनिंग के लिए दूसरा लिक्विड भी डाल सकते हैं अलग से, कोई कोई डालता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स जब फर्स्ट टाइम ये dishwasher हम यूज़ करना स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टाइम, तो उसमें सॉल्ट भी डालना पड़ता है। ये मोस्ट प्रोबेबली ये dishwasher जब खरीद खरीदेंगे आप उसके साथ मिलेगा। ये वो वो जो ढक्कन है उसको ओपन करके एक सॉल्ट का पैक रहता है वो डालना पड़ता है। और देखिए फ्रेंड इसका मैकेनिज्म कैसा है, ये ये घूमते रहता है और इसमें से पानी छोड़ता है जब ये चालू होता है। और बहुत बार ऐसा साइक्लिक वे में ये चालू बंद होते रहता है। तो पानी का एक कंटिन्यूअस सोर्स रहना ज़रूरी है फ्रेंड्स। ये देखा गया कि जो मॉडर्न dishwashers है वो ज़्यादा पानी भी वेस्ट नहीं करता, बहुत मिनिमल इकोनॉमिक मोड में बहुत कम पानी खर्चा करके भी ये अच्छी तरीके से साफ कर देता है। इसी वीडियो में मैं दिखाऊंगा ये जो बर्तन है साफ होने के बाद कैसा दिखता है, तो आप पता, आप लोगों को पता चलेगा।
उसके बाद मैं आ जाता हूँ ये Detergent की तरफ। ये देखिए, मैंने शॉर्ट वीडियो में ऑलरेडी दिखाया था, हम लोगों, हम लोग येस बोल के कंपनी है, इसका यूज़ करते हैं। और भी आता है फिनिश बोल के है, फिनिश का मैं India में भी देखा था, फिनिश का भी आप यूज़ कर सकते हैं India में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो, ये जो प्लास्टिक का चीज़ है ना, ये मेल्ट हो जाता है पानी में, ये घुल जाता है पानी में। ये स्पेशल मटेरियल है, ये प्लास्टिक नहीं है नॉर्मल, ये डिसॉल्व हो जाता है। और इसमें यहाँ पे पाउडर है और इसमें लिक्विड्स है, ये शाइन के लिए। ये एक ही काफ़ी है, एक वहाँ पे रख दिया तो पूरा काम हो जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये देखिए स्टील का जो बर्तन है ये हम हमेशा dishwasher में डालते हैं, प्लेट्स वगैरह हमेशा dishwasher में डालते हैं। नॉन स्टिक कुछ डालते हैं जिसमें लिखा हुआ है dishwasher कंपैटिबल और कुछ नहीं डालते। कुकर हम नहीं डालते क्योंकि India से लाया था, हमको पता नहीं वो dishwasher कंपैटिबल है कि नहीं है। फ्रेंड्स मैं ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज तो मेरे पास नहीं है, ये एक आम तौर पे मैंने आपको बता दिया। तो इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि वॉश होने के बाद कैसा रहता है ये dishwasher. मैं वो क्लिप अटैच कर रहा हूँ इस वीडियो के साथ, वो आप देख लीजिए। फिर से मिलते हैं हम लोग। फ्रेंड्स मैं अभी dishwasher को जो है ना अंदर से दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए, ये, ये जो बर्तन है वो अभी धुल के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं हम लोग रात को ये machine स्टार्ट किया था dishwasher. आप देख सकते हैं इसको यहाँ से पकड़ने का और ये ऐसा खींचने का, ऐसा रहता है ओरिएंटेशन फ्रेंड्स। यहाँ पे प्लेट्स रखते हैं और आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से साफ हुआ है। जैसे आप लोग, बहुत लोगों ने क्वेश्चन किया था कि ये ऑयली जो प्लेट्स है, ऑयली FOOD खाने के बाद जो प्लेट्स रहता है वो साफ होता है कि नहीं, तो आप देख सकते हैं। ऊपर हम लोग नॉर्मली प्लास्टिक और ये सब ग्लास का सामान देते हैं, ऐसा रहता है। अब देखिए ये स्टील का बर्तन है, कितने अच्छी तरीके से साफ हुआ है फ्रेंड्स। आजकल फ्रेंड्स India में भी बहुत लोग ये machine को खरीद रहे हैं, dishwasher बहुत पॉपुलर है। सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, जो India में जो कंसिस्टेंट पानी का सप्लाई चाहिए इसके लिए, क्योंकि जैसा मैंने बताया तीन घंटा ये चलता है इको, इकोनॉमिक मोड में, इको मोड में। तो तीन घंटा वो स्टार्ट होता है बंद होता है अपने हिसाब से, और कंटिन्यूअस पानी का सप्लाई चाहिए।
अगर क्योंकि India में जैसे पुणे में मैं रहता था वहाँ पे कभी कभी पानी का शॉर्टेज हो, हो जाता था तो रात को जो है ना वो बंद करता था सप्लाई। तो इन दैट केस ये आपको प्रॉब्लम होगा थोड़ा, वो आप देख लीजिए आपके सोसाइटी के हिसाब से। बट India में बहुत लोग वो ले रहे हैं, ये लेके इंस्टॉल कर रहे हैं। ये dishwasher है, ये bosch कंपनी का है और बहुत सारे कंपनीज का मिलता है। मैं अमेज़न में कुछ लिंक्स आपसे शेयर कर दूंगा अमेज़न का, आप देख लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, bosch का सीरीज टू, जैसा मैंने बताया साइलेंस, ये रात को ज़्यादा आवाज़ भी नहीं करता, एकदम साइलेंटली वॉश होता है। तो ऐसा है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, अभी ये जस्ट मैंने ऑन किया, ये स्टार्ट बटन दबा के, ये इतना साइलेंट है, थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो जैसा मैंने बोला था, ये साइलेंस साइलेंट मॉडल है। ये जब रन होता है एटलीस्ट आपको कुछ आवाज़ नहीं सुनाई देगा, तो इसीलिए हम इसको रात में ही ऑन करते हैं यूजुअली। ये तीन घंटा लेगा, अभी मैं दस मिनट पहले ही ऑन किया इसको। ये देखिए, जैसा मैंने बताया था इको मोड में 50 डिग्री सेल्सियस ये गर्म पानी छोड़ेगा इस पर। 65 जो है ये अगर कटलरी है कुछ, मतलब कांच का चीज़ है, तो वो ये और ज़्यादा हॉट करते तो उसमें शाइन आता है थोड़ा सा। लेकिन हमने हमने इको मोड में दिया, इसमें पानी भी थोड़ा कम खर्चा होता है। फ्रेंड्स ये देखिए, तो ऐसा है, ये ऐसे इसको ऑन करके हम लोग रात को सो जाएंगे और मॉर्निंग में ही ये automatic बंद हो जाएगा और मॉर्निंग में हम इसको ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा कैसा इसका जो washing कैपेबिलिटी है, कितना पावरफुल है। कोई भी ऐसे जो ऑयली स्टेन्स है जो बर्तन पे लगा हुआ रहता है, ये भी ड्राई भी हो जाता है तो भी ये निकाल देता है। तो फ्रेंड्स अभी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा India में आप कौन सा ब्रांड ले सकते हैं। मैं अमेज़न डॉट इन में देखा था, वहाँ पे bosch का भी मिलता है, bosch का dishwasher, और फेबर बोल के एक कंपनी है उसका भी मिल रहा है। ये आप देख सकते हैं, मैं जो best बाय लिंक है वो आप डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस लिंक को लिंक से चेकआउट कर सकते हैं अमेज़न में। और दूसरी बात, अमेज़न में मैंने देखा कि अमेज़न डॉट इन पे फिनिश बोल के जो Detergent है, जिसके बारे में मैंने बात किया था इस वीडियो में, वो फिनिश का Detergent भी अवेलेबल है। और जो सॉल्ट मैंने डालने की बात किया था वो भी अवेलेबल है। बट मोस्टली India में कैसा ही इंस्टॉलेशन फ्री रहता है ये dishwasher के साथ, वो थर्टी सिक्स आवर्स के अंदर कंपनी के लोग आके आपको इंस्टॉल कर देगा मोस्ट प्रोबेबली। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप अमेज़न में चेक कर सकते हैं। आप मैंने जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। अराउंड thirty five to thirty seven thousand का कॉस्ट होगा, ई एम आई में भी आप ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मुझे लगता है ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहेगा। मुझे पहले ज़्यादा पता नहीं था, dishwasher के बारे में पता था, लेकिन अगर मैं, मुझे पहले पता होता तो मैं हंड्रेड परसेंट पुणे में एक बिठाता।
कि मोस्ट ऑफ द बिकॉज मैं तभी बैचलर रहता था और सारा काम मुझे ही करना पड़ता था और बाकी कामों के लिए मैं एक डोमेस्टिक हेल्प लिया था COOKING के लिए। तो और ये जो washing के लिए भी एक कभी कभी एक आंटी आती थी, वो करके देती थी। लेकिन कैसा है कभी कभी वो छुट्टी अगर ले लिया तो मैं, मेरे को बहुत तकलीफ होता था अकेला सब कुछ करने में। तो ये प्रॉब्लम था फ्रेंड्स। तो ये dishwasher आप ज़रूर देखिए, ट्राई कीजिए, ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, एक एसी एसी एयर कंडीशन के कॉस्ट में आ जाता है, लेकिन ये लाइफ टाइम आपका साथ देगा। बहुत सारा काम जो है ना आपका आसान कर देगा, क्योंकि हम वॉश dish washing में ही बहुत सारा टाइम निकाल देते हैं। खास करके अभी लॉकडाउन में तो बहुत ज़्यादा हम हमारा टाइम जा रहा है घर के कामों में। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख लीजिए अमेज़ॉन में जाके, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अभी के लिए ये वीडियो यहाँ पे एंड करता हूँ, फिर मिलेंगे फ्रेंड्स बाकी जॉब रिलेटेड टॉपिक्स और कोई भी अलग टॉपिक को लेके मैं जल्दी आपके पास आपसे कांटेक्ट करूँगा और जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। तो बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।